नमस्कार किसान भाइयों, मैं सूर्यदेवल फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं गन्ने की बुआई करते समय हमें ऐसे कौन से कीटनाशक का उपयोग करना है जिससे कि आने वाले पाँच से लेकर छः महीने तक आपके खेत के अंदर किसी भी तरह के किसी भी कीट का कोई अटैक देखने को न मिल पाए। इस वीडियो को बनाने का जो मेरा मेन मकसद है वो ये है, किसान भाइयों ने काफ़ी ज़्यादा डिमांड की है कि आपने जो है हमें हल्के कीटनाशक कई सारे बता दिए जिनसे कि महीने दो महीने तक हमारे गन्ने की बुआई के बाद कोई भी रोग खेत के अंदर नहीं आएगा। लेकिन हम जानना चाहते हैं, चाहे वो कितना भी महंगा कीटनाशक क्यों ना हो, कि कम से कम पाँच से लेकर छः महीने तक गन्ने की फसल के अंदर किसी भी तरह के कीटों का कोई अटैक ना हो पाए। तो ये वीडियो सिर्फ उन्हीं किसान भाइयों के लिए बना करके दी जा रही है जो किसान भाई ज़्यादा खर्चा करके अपने गन्ने की फसल में बुआई के समय पर ही एक ऐसा कीटनाशक डालना चाहते हैं जिससे कि अगले आने वाले पाँच से लेकर छः महीने तक कोई भी कीट उनके खेत के अंदर ना लग पाए। और जब किसान भाई पाँच से लेकर छः महीने तक कोई कीट हमारे गन्ने की फसल के अंदर नहीं लगेगा तो गन्ना ग्रोथ भी अच्छे से करेगा, टिलरिंग भी अच्छे से होगी और उसके अंदर जो बढ़वार होगी गन्ने की, जो गन्ने के अंदर हरापन आएगा, वो भी किसान भाइयों एक बहुत ही अच्छी तरीके से निकल करके मिलता है या निकल करके आता है। तो यही सब कुछ आज इस वीडियो में होने वाला है। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं है, तीन से चार मिनट की वीडियो होगी, लेकिन अच्छी तरीके से समझाऊंगा कितनी डोज लेनी है, किस तरीके से आपको क्या कार्य करना है, सब कुछ समझाऊंगा और क्या इसका खर्चे आने वाले हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, गन्ना बुआई में लगभग मैं समझता हूं 80 से लेके 90 परसेंट किसान भाई जो हैं कीटनाशक का उपयोग तो करते ही करते हैं, क्योंकि यदि शुरुआती समय में जिस समय पर हम गन्ने की बुआई कर रहे हैं उस समय पर हमने कोई भी कीटनाशक का उपयोग नहीं किया तो मिट्टी के अंदर जो कीट पहले से लगे हुए हैं वे हमारे गन्ने को खाना शुरू कर देंगे और गन्ने के अंदर जब शुरुआत से ही रोग लगने शुरू हो जाएंगे तो हमारी पैदावार तो बेकार होगी ही होगी, आने वाले टाइम में हमारा उत्पादन भी बिल्कुल जीरो हो जाएगा। तो शुरुआत में सभी किसान भाइयों कीट कीटनाशक का उपयोग करते हैं। जो कीटनाशक ज़्यादातर उपयोग में लाए जाते हैं वो रिजेंट होता है, या फिर रिजेंट की जगह कुछ किसान भाई कार्टैप का उपयोग कर लेते हैं, कुछ फोरेट का उपयोग कर लेते हैं, कुछ किसान भाई अन्य भी दवाइयों का उपयोग करते हैं, कुछ इमिडाक्लोप्रिड का भी उपयोग करते हैं। जैसे कि मैंने कई वीडियो में आपको दिखाया है कि इमिडाक्लोप्रिड मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है यदि सस्ते में आप इसका उपयोग करना चाहते हैं उस कंडीशन में, या फिर इसकी यदि हाई डेफिशिएंसी आप डालते हैं, ज़्यादा डोज वाली मात्रा आप इसकी डालते हैं तो और भी ज़्यादा बेहतर हो जाता है। लेकिन इस समय पर यदि पाँच से लेकर छः महीने तक आपको अपने गन्ने की फसल को बचा करके चलना है तो किसान भाइयों यहाँ पर आप उपयोग में ला सकते हैं इफ्को की सीरासागी, या फिर बायर की लिसेंटा, या फिर घरडा की पुलिस। इन तीनों के अंदर जो आपको टेक्निकल देखने को मिलेगा वो मिलता है किसान भाइयों फिप्रोनिल 40 परसेंट और इमिडाक्लोप्रिड 40 परसेंट डब्ल्यू फॉर्म के अंदर, इन तीनों के अंदर आपको मिल जाता है। आपके यहां पर जोन सी भी मौजूद हो आप उसका चयन कर सकते हैं। तीनों ही एकदम बेस्ट हैं क्योंकि तीनों के अंदर एक ही टेक्निकल दिया गया है और इनका जो उपयोग है मैं किसान भाइयों अपने खेत के अंदर भी कर चुका हूँ और भी अन्य किसान भाइयों को मैंने इसका उपयोग करवाया है। इसके जो रिजल्ट मिलते हैं वो बेहतर और शानदार रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। और यदि खेत के अंदर आपने नॉर्मली लगातार नमी बना करके रखी तो पाँच से लेकर छः महीने तक आपके खेत के अंदर किसी भी तरह के कीट का अटैक देखने को नहीं मिलता है। क्योंकि इसका मैंने खुद प्रैक्टिकल किया है, किसान भाइयों को प्रैक्टिकल कराया है, तो उसके बेहतर परिणाम देखने को मिलते हैं। बात करते हैं इसकी डोज की। इसकी जो डोज आपको लेनी है प्रति एकड़, वो 200 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसे आपको लेना होगा। और इसका जो स्प्रे है वो अपने पच्छी के ऊपर करना हो। जब आपने गूल के अंदर पच्छियाँ डाल दी, पच्छी के ऊपर आप इसका स्प्रे करेंगे तब आपको इसके बेहतर परिणाम देखने को मिलेंगे। कुछ किसान भाई क्या करते हैं कि इफ्को की सीरस आ गई हो, लिसेंटा हो या फिर हमारी पुलिस हो, इनमें से किसी भी एक का चयन कर लेते हैं और उसे खाद के अंदर मिला करके उसे नीचे डाल देते हैं। तो इस इस तरीके से रिजल्ट नहीं मिलते हैं। यदि इस तरीके से आपको डालना है तो किसान भैया 200 ग्राम की जगह इसकी मात्रा आपको 500 ग्राम डालनी पड़ेगी, तब जाकर के ये खेत के अंदर रिजल्ट आपको देगी। तो इसलिए ध्यान दें, वो तो हो जाएगी बहुत ज़्यादा खतरे वाली बात और बहुत ज़्यादा खर्चा उसके अंदर आपका आ जाएगा। लेकिन यदि आपको खर्चे से भी बचना है और रिजल्ट भी लेना है तो 200 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले लीजिए। लगभग 300 से 300 लीटर पानी के अंदर आप इसे डाल करके इसका स्प्रे अपने पच्छी पे करवा दीजिए। बहुत ही बेहतर और शानदार परिणाम आपको देखने को मिल जाएंगे। बात कर लेते हैं इसके खर्चे की, तो जो इफ्को की सीरस आ गई है ये आठ सौ साढ़े आठ सौ रुपये की सौ ग्राम के आसपास आपको मिल जाती है। यानी कि अंदाजा लगा सकते हैं पंद्रह सौ से लगा करके सोलह सौ रुपये प्रति एकड़ तक का खर्चा किसान भाई आपको देखने को मिल जाएगा। तो इनमें से किसी भी एक का आप उपयोग कर लीजिए। ये जो है सिस्टमिक और कॉन्टैक्ट दोनों तरह का ये कीटनाशक है, यानी कि आपकी फसल के अंदर किसी भी तरीके से कीटों का अटैक क्यों ना हो रहा हो, ये दोनों तरीके से कीटों को मार सकता है, दोनों तरीके से कीटों को खत्म कर सकता है। तो इसका उपयोग करके आप अपने गन्ने की फसल को अगले आने वाले पांच से लेकर छह महीने तक कीटों से बचा सकते हैं। उम्मीद है मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी दे पाया हूं। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।